दोस्तों, आज के समय में गांव में सभी चीज़ों का विकास हो गया है, चाहे बिजली हो, पानी हो, सड़क हो, सभी चीज़ें गांव में आसानी से अब पूरी हो चुकी हैं। लेकिन फिर भी अगर गांव में कोई बिजनेस करने की बात करें तो लोगों के मन में पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि गांव में कोई बिजनेस नहीं किया जा सकता। अगर आपको भी ऐसा ही लगता है तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको गाँव में चलने वाले और सबसे ज़्यादा चलने वाले कुछ ऐसे दस बेहतरीन बिजनेस आइडिया बताने वाले हैं, जिसे आप अपने गाँव में शुरू करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे ज़बरदस्त बात यह है कि अगर गाँव में इन बिजनेसों को करते हैं तो अभी तक गांव में ज़्यादा आपको कंपटीशन देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप शहर में यही बिजनेस करेंगे तो शहर में आपको भारी भरकम कंपटीशन देखने को मिल जाता है, वहां पर बिजनेस करना काफ़ी कठिन हो जाता है। लेकिन अगर आप गांव में वो सारी बिजनेस अगर कर लेते हैं जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप गांव में अच्छी खासी कमाई भी कर पाएंगे, साथ में आपको कंपटीशन करने वाला भी बहुत कम है। अभी कंपटीशन होगा भी तो जब तक आप अपना पाँव जमा चुके होंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कौन से ऐसे गांव में चलने वाले बेहतरीन बिजनेस आइडिया है। और जिस भी बिजनेस को आप करना चाहें उसके बारे में अगर पूरी डिटेल पूरी डिटेल जानकारी आपके पास नहीं है तो आपको महीने दो महीने समय देकर उस बिजनेस के बारे में जानना चाहिए, उस बिजनेस को सीखना चाहिए, उसके बाद ही कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं ऐसे top ten village business idea. दोस्तों, नंबर टेन पर जो बिजनेस है वो बिजनेस है कंस्ट्रक्शन मटेरियल सप्लाई का बिजनेस। दोस्तों, आज के समय में आप देखेंगे कि गांव हो या शहर, हर जगह मकान, बिल्डिंग, दुकान, शॉप सब चीज़ें बनती रहती हैं। तो ऐसे में उसमें जो भी चीज़ें की आवश्यकता होती है, जैसे ईंट, पत्थर, सरिया, सीमेंट और भी रोड़ी, बजरी आदि चीज़ों की आवश्यकता पड़ती ही रहती है। तो अगर आप गाँव में कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको कंस्ट्रक्शन मटेरियल सप्लाई का बिजनेस स्टार्ट कर देना चाहिए। दोस्तों, इसके लिए आपको जो भी सामान है, चाहे ईंटा है, चाहे सरिया है, सीमेंट है, रोड़ी बजरी जो भी है, आपको थोक रेट पर खरीदना है, यानी कि बड़े बड़े ट्रक आपको मंगवाना है। उसके बाद में जो भी आपको ऑर्डर हो वहां पर ऑर्डर को सप्लाई करना है। इसके लिए आपको सबसे पहले आपके पास जो भी सामान है जरूरत कंस्ट्रक्शन मटेरियल में, वो सामान तो रखना ही है। इसके साथ में आप एक ट्रैक्टर ट्रॉली या फिर माल ढोने वाला एक साधन आपको रखना पड़ेगा, जिससे कि जब भी आपको ऑर्डर मिले तो आप अपने उस साधन से आप अपने सामान को उस कस्टमर्स के होम पर सप्लाई कर सकें। तो इस तरह से आप अपने गाँव में रहकर एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, नंबर नाइन पर जो बिजनेस है वो है टेंट हाउस का बिजनेस। दोस्तों, आज के समय में आप जानते हैं कि गांव में टेंट हाउस की जरूरत कितनी ज्यादा है। दोस्तों, गांव में कोई भी फंक्शन हो, कोई भी पार्टी हो, मुंडन हो या फिर कोई धार्मिक समारोह हो, वहां पर तो टेंट हाउस का जरूरत पड़ता ही रहता है। उस टेंट हाउस की बुकिंग के लिए आपको पैसे भी देने पड़ते हैं। तो अगर आपके गाँव में कोई टेंट हाउस नहीं है, टेंट हाउस का बिजनेस नहीं है, तो आप अपने गाँव में टेंट हाउस का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और उससे भी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं।
उसमें स्टार्टिंग की लागत की बात करें तो मिनिमम आपको पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, अपने बिजनेस में पाँच लाख रुपए लगाने पड़ेंगे। लेकिन अगर आप कमाई की बात करें तो इसमें हर दिन आपको बुकिंग नहीं मिलती है। लेकिन अगर हम एवरेज सालाना कमाई की बात करें तो अगर पाँच लाख रुपए या पाँच से सात लाख रुपए एक बार अगर आप इन्वेस्ट कर देते हैं तो उससे लगभग में अगर हम पूरे साल की बात करें तो आप दस लाख से बारह लाख आसानी से कमा सकते हैं। इसके बाद में जो अगला बिजनेस है वो है तेल मिल का बिजनेस। दोस्तों अब तेल मिल क्या है तो इसमें आपको क्या करना है, जो भी सरसों है, राई है या फिर और भी जो तेल वाली चीज़ें होती हैं उसका आपको तेल निकालना है, पैकेजिंग करना है और मार्केट में सप्लाई करना है। इससे भी आप अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, एक मशीन की कीमत मात्र पचास हज़ार से साठ हज़ार में आपको आसानी से एक अच्छे लेवल की मशीन मिल जाए मिल जाती है, जो तेल निकालने की मशीन होती है, और उसे आप बिजली से अथवा जो डीजल वाले इंजन है उन दोनों से चला सकते हैं। अगर बिजली से चलाएंगे तो भी और बेस्ट रहेगा। इसके अलावा आप चाहें तो आप सोलर सिस्टम से भी अपने उस मशीन को चला सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा कच्चे माल की बात करें तो इसमें आपको सरसों वगैरह भी जरूरत पड़ती है, जो गांव में आसानी से मिल जाती है। गांव में देखेंगे कि लोग अधिकतर मात्रा में खेती करते हैं और सरसों का आज के समय में लगभग में अधिकतर लोग, जो अधिकतर किसान हैं वो सरसों की खेती भी करते हैं। तो उनसे आप कम रेट में सरसों को लेकर उसको ते, उसका तेल निकाल कर और उसके पैकेजिंग करके आप मार्केट में अच्छे रेट पर सप्लाई करेंगे तो आपको प्रॉफिट भी अच्छा होगा। तो अगर गांव में कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो ये बिजनेस भी आप आसानी से कर सकते हैं। और सबसे खास बात यह है इस बिजनेस में कि इसे आप अपने घर से शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको किसी लेबर की भी जरूरत नहीं है और ना ही आपका ये माल खराब होने वाला है, ना ही आपकी ये मशीनरी एक्सपायर होने वाली है। दोस्तों इसके बाद में जो अगला बिजनेस है वह बिजनेस है हर्बल खेती का बिजनेस। दोस्तों यह एक ऐसा बिजनेस है जिसे कम लागत में आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें लागत तो कम लगती है परंतु मुनाफा बहुत ज़्यादा होता है। अच्छा मुनाफा होने के कारण आप इसे अपने गांव में स्टार्ट कर सकते हैं और इससे अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। दोस्तों हर्बल खेती में आप जड़ी बूटी और ऐसे औषधि पौधे लगा सकते हैं जिसकी मार्केट में आज के समय में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसमें आप जैसे कि एलोवेरा को देख सकते हैं, एलोवेरा की मार्केट में कितनी डिमांड है और बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो एलोवेरा की खेती करके अच्छी खासी कमाई भी कर रहे हैं। दे-, देखिए दोस्तों, एलोवेरा अगर आप एलोवेरा का खेती करते हैं, एलोवेरा का उत्पादन करते हैं तो इसे आप नेशनल लेवल पर तो अपना मार्केटिंग कर ही सकते हैं, आप इसे इंटरनेशनल लेवल पर भी सप्लाई कर सकते हैं। बस अगर आप इसके बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं कि एलोवेरा की खेती कैसे करें और इसका सप्लाई कैसे करें, कैसे इससे फायदा ले सकते हैं, तो इस पर भी आप कमेंट करके कमेंट करिए। इस पर भी मैं डेडिकेटेड वीडियो लाने का प्रयास करूंगा। और जिस भी बिजनेस के बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए कमेंट करिए, उस पर भी वीडियो आ जाएगा। दोस्तों इसको बेचने के लिए आप अपने आसपास के बाजार में और पतंजलि जैसे कुछ मेडिसिन वाली कंपनी में से भी डील कर सकते हैं। इसी के साथ में एलोवेरा, तुलसी, गिलोय, आंवला, ब्रह्मी, कपूर, कचरी आदि जैसी औषधियों पौधों की खेती करके आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। अगला जो बिजनेस है नंबर सिक्स पर, वह बिजनेस है हार्डवेयर का बिजनेस। दोस्तों आज के समय में आप गांव में देखेंगे कि हार्डवेयर की कितनी जरूरत है और हार्डवेयर से मेरा मतलब आप इसको बड़े लेवल पर स्टार्ट कर सकते हैं। हार्डवेयर में बहुत सारी चीजें आते हैं, बहुत सारे ऐसे आइटम आते हैं जैसे चाहे वो कारपेंटर को ज़रूरत हो या फिर कंस्ट्रक्शन में ज़रूरत हो या फिर किसी किसान को ज़रूरत हो, इसमें बहुत सारे आप आइटम रख सकते हैं। अगर आप एक हार्डवेयर शॉप पर जाते हैं तो वहाँ पर आप देखेंगे इतने आइटम आपको मिल जाएंगे कि आप उसका आइडिया नहीं लगा सकते हैं। अगर हम किसानों से रिलेटेड बात करें तो किसानों में आप किसानों की ज़रूरत के सामान रख सकते हैं, जैसे आप उसके पंपिंग सेट रख सकते हैं, पाइप रख सकते हैं, कटीले तार रख सकते हैं, कीलियाँ रख सकते हैं। अगर कारपेंटर की बात करें तो कारपेंटर से जुड़े कई सारे आइटम रख सकते हैं, जैसे कीली हो गई, हथौड़ी हो गई, या फिर कारपेंटर के जो औजार हैं वो रख सकते हैं। आप इसमें लकड़ी के बोर्ड रख सकते हैं। अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शन मटेरियल में तो इसमें भी कई सारे आइटम रख सकते हैं, जैसे आप वुडन की आप डोर रख सकते हैं, दरवाजा रख सकते हैं, खिड़कियां रख सकते हैं, टाइल रख सकते हैं, पेंट रख सकते हैं, इत्यादि चीज़ों को आप इसमें रख सकते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर आप हार्डवेयर की शॉप खोल रहे हैं तो आपको लगभग में इन्वेस्ट भी आपको ध्यान रखना है कि अगर आप हार्डवेयर की शॉप खोल रहे हैं तो आपको इन्वेस्ट भी ज़्यादा करना पड़ेगा। लगभग आपको 10 लाख रुपए इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। अगर आप गांव में कोई छोटा सा भी हार्डवेयर शॉप खोलना चाहेंगे तो मिनिमम आपको 5 लाख रुपए तो इन्वेस्ट करने ही पड़ेंगे। फिर आप अगर 5 लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं तो बात आती है कितनी कमाई होगी। अगर 5 लाख रुपए अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो लगभग आप 50 से साठ हजार रुपए आसानी से कमा लेते हैं, क्योंकि आपके पास क्योंकि आपके दुकान में सामान ज़्यादा है तो कस्टमर्स भी अलग-अलग तरीके से आएंगे। तो आपके जब ज़्यादा कस्टमर्स आएंगे तो आपकी सेल भी ज़्यादा होगी और आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा होने वाला है। दोस्तों आज के समय में इस प्रकार की शॉप गांव में बहुत कम ही दिखाई देने को मिलती है। तो अगर आपके गांव में भी इस प्रकार की शॉप नहीं है तो उसका आप अभी फायदा ले सकते हैं और अभी अपने गांव में हार्डवेयर शॉप खोल सकते हैं और अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हैं। नंबर फाइव पर जो बिजनेस है वो है खाद बीज की दुकान। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि गांव में अधिकतर लोग खेती किसानी करते हैं, तो ऐसे में गांव में लोगों को खेती से जुड़े जैसे बीज हो गए, खाद हो गए, कीटनाशक दवाइयाँ हो गई, ये सारी चीज़ें ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। तो आप गांव वालों की ज़रूरत को पूरा करके, इस सारी चीज़ों की ज़रूरत को पूरा करके आप गांव में खाद व बीज भंडार खोल सकते हैं। इससे भी आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। दोस्तों इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपके पास एक लाइसेंस होना जरूरी है, फिर जाकर आप इस प्रकार के खाद व बीज भंडार का स्टोर खोल सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसके बारे में भी डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करिए। दोस्तों अगर आप खाद व बीज भंडार के ऊपर डिटेल वीडियो चाहते हैं तो आप जरूर कमेंट करें। दोस्तों खाद व बीज के साथ आप खेती से जुड़े कई सारे सामान भी रख सकते हैं, इसे बेच भी सकते हैं और किराए पर भी दे सकते हैं। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको लगभग पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक की लागत लगानी पड़ सकती है। अगर आप इस बिजनेस को शुरू करते हैं और शुरू करने के लिए अगर जगह की बात किया जाए तो अगर आपके पास थोड़ी सी भी जगह है तो आप इसमें आप अपने इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। आप अपने घर पर भी इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि आपको किसी ऐसे नियरेस्ट मार्केट में खोलना चाहिए जहां पर आपको दूर दूर से भी कस्टमर आपके पास आए और आपकी जो दुकान है अच्छी चले। नंबर फोर पर जो बिजनेस है वो है ई रिक्शा ऑटो बिजनेस।
गाँव के ज़्यादातर लोग पैदल जाते हैं क्योंकि गाँव में ऐसी कोई परिवहन के साधन उपलब्ध ही नहीं है। अगर आपके गाँव में भी कोई ऐसी प्रॉब्लम आ रही है कि गाँव में जो लोग हैं ज़्यादातर पैदल जाते हैं, उनकी मजबूरी है, तो आप गाँव में उनकी मजबूरी का फ़ायदा उठा सकते हैं या कह सकते हैं उनकी ज़रूरत का फ़ायदा ले सकते हैं। आप अपने गाँव में एक ई ऑटो रिक्शा चला सकते हैं। अगर आपके पास और भी बजट है तो आप दो तीन ऑटो रिक्शा लेकर उसे किराए पर भी दे सकते हैं या फिर खुद दूसरों से चलवा सकते हैं। इससे भी आप गाँव में रहकर अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। आप सभी को इसमें अगर आपके पास ज़्यादा बजट नहीं है तो आप इसे ईएमआई भी करवा सकते हैं। मान लीजिए कि एक लाख रुपए का अगर ई ऑटो रिक्शा आता है तो आप उसे मात्र दस बीस हज़ार रुपये जमा करके आप ले सकते हैं और बाकी की जो पैसे बचेंगे उसे आप ईएमआई करवा सकते हैं। इससे भी आप अपने गाँव में रहकर अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर लागत की बात करें तो एक ई ऑटो रिक्शा लगभग एक लाख से दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार तक आता है। तो इसमें अगर आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हर दिन आप पाँच सौ से एक हज़ार तो आसानी से कमा ही लेंगे। दोस्तों नंबर थ्री पर जो बिजनेस है वो है इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग शॉप। दोस्तों आज के समय में आप देखेंगे कि गाँव में बिजली पूरी तरह से आ गई है। गाँव वाले लोग इसका पूरी तरह से फायदा भी उठा रहे हैं। गाँव वाले लोग बिजली के जितने भी उपकरण है, चाहे टीवी, फ्रिज, पंखा, कूलर इत्यादि का सभी का अच्छी तरह से उपयोग भी कर रहे हैं और वो उपकरण कभी न कभी खराब भी होते हैं या फिर हमें उसे नया लेने की जरूरत भी पड़ती है। तो अगर आपके गांव में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग शॉप नहीं है, तो आप इस प्रकार के बिजनेस को आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए अगर आप छोटे लेवल पर स्टार्ट करना चाहते हैं रिपेयरिंग शॉप या फिर इलेक्ट्रॉनिक शॉप, तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग का काम सीख लेना चाहिए, जिसे आप कई सारे ऐसे कोर्स भी कराए जाते हैं। मात्र तीन से छः महीने का कोर्स होता है, आप उसे एक बार कोर्स कर लेते हैं तो आसानी से हर दिन दो हज़ार रुपये आसानी से रिपेयरिंग करके कमा सकते हैं। अगर इसके साथ रिपेयरिंग के साथ में आप इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स को भी रखते हैं तो और भी ज़्यादा आसानी से कमाई की जा सकती है। तो आपके गांव में अगर इस प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक शॉप की दुकान नहीं है या इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग शॉप नहीं है तो आप इस प्रकार के बिजनेस को शुरू कर सकते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। दोस्तों नंबर टू पर जो बिजनेस है वो है टेलरिंग का काम या फिर दर्जी का काम। आप दोस्तों आज के समय में देखेंगे कि गांव में भी लोग कई तरह तरह के फैशनेबल कपड़े पहनते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं और नए नए कपड़े पहनते रहते हैं। दोस्तों इस प्रकार के बिजनेस को भी आप गांव में शुरू करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं, क्योंकि गांव में भी जो दर्जी का काम है इसके कार्य के लिए काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ रही है। दोस्तों अगर आपको सिलाई करना नहीं आता है तो आप एक से दो सिलाई करने वाले लोगों को हायर कर सकते हैं और उससे आप एक छोटा सा सिलाई सेंटर खोल सकते हैं जहां पर आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप बात करें कि सिलाई सेंटर में आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, दोस्तों इसमें इन्वेस्ट करने की बात करें तो ये डिपेंड करता है कि आपकी मशीनें कैसी हैं। तो नॉर्मल जो इन्वेस्ट है इसमें अगर आप पचास हज़ार से एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं तो हर दिन चार से पाँच हज़ार रुपये आसानी से कमा लेंगे। नंबर वन पर जो बिजनेस है वो है किराने की शॉप। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि किराने के प्रोडक्टों की जरूरत आज के समय में हर कहीं है, चाहे गाँव हो या शहर। तो गाँव में जहाँ पहले बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट थे जो लोगों को मालूम ही नहीं था, लेकिन आज लगभग में गांव के सारे लोग अवेयर हो गए हैं सारे प्रोडक्टों से। सभी तरह के प्रोडक्टों की गांव में डिमांड बनती जा रही है। तो अगर गांव में आपके एक अच्छे लेवल की किराना स्टोर नहीं है तो आपको अच्छे लेवल की एक किराना स्टोर या फिर मिनी ग्रोसरी स्टोर ओपन कर लेना चाहिए। आप गांव में इस प्रकार के बिजनेस से भी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। कोशिश आपको ये करना चाहिए कि गांव में अगर आप किराना स्टोर खोलें तो आपको सारे प्रोडक्टों को रखना चाहिए जो गांव के लोगों की ज़रूरत है। आपके, आपको गांव के लोगों की ज़रूरत के अनुसार वो सारे प्रोडक्ट अगर रखते हैं तो आप अच्छी खासी कमाई भी कर सकते हैं, साथ में आपका जो कस्टमर बेस है वो भी अच्छे लेवल का बन जाता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसे 10 बेहतरीन बिजनेस आइडिया बताए हैं जिसे आप गांव में अपने शुरू कर सकते हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बिजनेस आइडिया और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अगर इनमें से किसी भी वीडियो पर आपको डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताइए, उस बिजनेस आइडिया पर मैं डेडिकेटेड वीडियो लाने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।